जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, जैसा कि आज हम बात करने वाले हैं 13 सितंबर 2022 को हाई कोर्ट में ओबीसी आरक्षण का 27 परसेंट या 14 परसेंट का निर्णय होने वाला था। तो चलिए देखते हैं। इसके कारण आप सभी को पता है कि आपकी जो एमपीपीएससी भर्ती 2019, MP POLICE भर्ती 2022 और एमपी एमपी टेट की भर्ती जो है इसका फाइनल रिजल्ट आना रुका हुआ है, क्योंकि इसी के आधार पर जो आपका ओबीसी का 27 परसेंट आरक्षण के आधार पर रिजल्ट बनना है, इसलिए इसको अभी हाई कोर्ट जो है जैसे आदेश देता है इस पे जो भी रिजल्ट के निकल के आएगा उसके आधार पर आपका रिजल्ट बनेगा। तो देखिए, आज का जो आदेश जारी किया गया तेईस सितंबर 2022 की जो सुनवाई हुई है हाई एमपी हाई कोर्ट के द्वारा, तो इसमें बताया गया है कि आप सुन सकते हैं, पहले इस वीडियो को सुनिए फिर मैं आपको बताता हूँ इसमें क्या बताया गया है।
टाइम चाह रही है क्योंकि फाइनली तैयार इसके लिए तैयारी नहीं होगी।
तो सर इसको नेक्स्ट वीक कर दें, स्टे वैकेटिंग के लिए नेक्स्ट वीक आर्ग्यू कर देंगे सर। क्योंकि सर इसमें सर मेरा निवेदन
आप 26 वाले हफ्ते में आर्ग्यू कर दीजिए।
सर एक मैं तथ्य माननीय न्यायालय के ध्यान में ला रहा हूँ।
छब्बीस वाले।
दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि इस वीडियो में बता दिया गया है कि इसका जो सुनवाई होगी फिर नेक्स्ट वीक के लिए कर दिया गया है, और ये आपको पता है कि 26 तारीख बता रहे हैं, तो 26 सितंबर के दिन इसकी सुनवाई होगी। तो तभी जब इसका निर्णय आएगा, जब भी आपका एमपीपीएससी का रिजल्ट, MP POLICE का रिजल्ट तथा एमपी टेट तीनों भर्तियों का रिजल्ट क्लियर होगा। इसी के आधार पर तो जो आपकी रहेगी आरक्षण जो रहेगा सत्ताईस परसेंट ओबीसी को सीट मिलेगी, और अगर आरक्षण में सत्ताईस परसेंट आरक्षण नहीं पास होता है तो चौदह परसेंट आपको सीट मिलेगी ओबीसी को। तो यही जो चल रही है लड़ाई की सत्ताईस परसेंट दी जाएगी या चौदह परसेंट दी जाएगी, तो इसी के आधार पर सीट का बंटवारा होगा। इसलिए अभी जो भर्ती है आगे क्लियर नहीं किया जा रहा है। जैसे इसका निर्णय होता है वैसे आपकी भर्ती आगे प्रोसेस पर हो जाएगी। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद।